हेलो साथियों, आज हम origin and conduction of the cardiac impulse के बारे में डिस्कशन करेंगे। सब्जेक्ट physiology में आमतौर पे टेन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मेनली ये जो है propertiesofcardiacmuscle में ऑटोरिथमिसिटी या सिंपली automaticity, ये जो कार्डियक मसल यानी कि हार्ट की जो एक मसल की जो प्रॉपर्टी है उससे भी रिलेटेड है origin and conduction of the cardiac impulse. तो हम उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे कैसे जो है हार्ट बीट, जैसे अगर आपको मालूम होगा नॉर्मल हार्ट बीट जो है ऑन एन एवरेज 72 बीट्स कहते हैं, यानी कि 60 से लेके 100 टाइम्स या 60 टू 90 टाइम्स पर मिनट होती है नॉर्मल हार्ट बीट। तो ये हार्ट बीट अपना आप अपने आप यानी कि खुद ब खुद कैसे ये 60 टू 100 टाइम्स पर मिनट होता है, इसको जो है कैसा ये ओरिजिन होता है और ये हार्ट के कौन से पार्ट्स पे कैसे कंडक्ट होता है वो देखते हैं। तो उसको समझने के लिए पहले थोड़ा बहुत एनाटॉमी की मालूम करना ज़रूरी है कि conductingsystemofheart क्या है। तो वो एक स्पेशलाइज्ड मायोकार्डियल फाइबर्स है। नॉर्मल मायोकार्डियल फाइबर्स के बारे में हमने पहले डिस्कशन किया था। अपार्ट फ्रॉम that ये हार्ट का एक लाइन डायग्राम बता रहा हूँ मैं, रफ लाइन डायग्राम। सो यहाँ पर देखिए ऊपर में दो जो चैम्बर्स होते हैं उसको एट्रिया कहते हैं। ये राइट एट्रिया है, ये लेफ्ट एट्रिया, ठीक है। फिर जो है वेंट्रिकल्स, ये राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल। तो ये एट्रिया और वेंट्रिकल में नॉर्मली जो है आ, आप यहाँ पर जो है नॉर्मली कार्डियक मसल होता है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ मॉडिफाइड कार्डियक मसल होते हैं, हम उसको स्पेशलाइज कंडक्टिंग सिस्टम बोलते हैं, वो अब डिस्कशन कर रहे हैं। और एक बात याद रखिए, एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में एक फाइब्रस टिश्यू होता है, ये जो मैं ब्लू कलर से बता रहा हूँ, एक फाइब्रस बैंड होता है जो कि इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी एट्रिया से वेंट्रिकल में आने को प्रिवेंट करती है। फिर भी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जो है एट्रिया से वेंट्रिकल पे आती है कंडक्टिंग सिस्टम के ज़रिए से। कैसे आती है चलिए मैं आपको बता दूँ। तो पहले दो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है वो है SAnode, ठीक है, SAnode जिसको हम pacemaker भी कहते हैं। क्यों कहते हैं अभी आपको डिस्कशन में पता चल जाएगा। साइनो एट्रियल नोड भी कहते हैं इसको, SAnode यानी कि साइनो एट्रियल नोड, ठीक है। तो इसका अगर लोकेशन देखें, उससे लोकेशन से पहले ये जो है एक बहुत ही एक स्मॉल एलिप्सॉइड स्ट्रिप होता है, एलिप्सॉइड स्ट्रिप होता है जो कि तकरीबन 15 मिलीमीटर लॉन्ग, पंद्रह मिलीमीटर लॉन्ग, 15 मिलीमीटर लॉन्ग होता है और अराउंड 1 मिलीमीटर थिक और 3 मिलीमीटर वाइड, 3 मिलीमीटर वाइड और 1 मिलीमीटर थिक। ओके, ये जो है पोस्टीरोलैटरल पार्ट पे सिचुएटेड होता है, यानी कि superiorly posterolateral wall of the right atrium immediately below and slightly lateral to the opening of the superior vena cava, यानी कि जो सुपीरियर वेना केवा की जो ओपनिंग होती है वहाँ पर उस इमीडिएटली उसके बिलो होता है। ये है SAnode, ठीक है। तो SAnode है, फिर उसके बाद आपके पास है यहाँ पर राइट एट्रियम में ही जहाँ पर ट्राइकस्पिड वॉल की जो ओपनिंग होती है वहाँ पर भी और एक, एक जो कंडक्टिंग सिस्टम का इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है वो है एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड, जिसको हम सिंपली एवी नोड भी कहते हैं। अब SAnode से एवी नोड पर भी जो है फाइबर्स होते हैं जिसको हम इंटरनोडल पाथवेज कहते हैं। इंटरनोडल पाथवेज जो कि होता है एंटीरियर, मिडिल एंड पोस्टीरियर। मैं आपको ये रफ बता रहा हूँ, एंटीरियर, मिडिल और पोस्टीरियर, ठीक है, पोस्टीरियर। तो ये जो रेड कलर से मैं आपको बता रहा हूँ ये जो है conducting system of the heart है। Conducting system of the heart के जो फाइबर्स है, स्पेशलाइज्ड फाइबर्स है, जिससे इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हार्ट में ट्रांसमिट होती है, ठीक है। उसके अलावा भी इंटर एट्रियल ट्रैक्ट यानी कि बैचमैन्स बंडल होता रहता है, जो कि स्पेशलाइज्ड मसल रहता है, जो कि SAnode से लेके लेफ्ट एट्रियम तक चला जाता है। SAnode से लेफ्ट एट्रियम तक भी एक जो जाता है, इसको हम इंटर एट्रियल ब्रांच कहते हैं, ठीक है। उसको बच बैचमैन बंडल भी कहते हैं या इंटर एट्रियल ट्रैक्ट, ठीक है, इंटर एट्रियल ट्रैक्ट कह सकते हैं या तो बैचमैन बंडल, ठीक है। तो ये जो है इतना ये एट्रिया में रहता है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी। फिर यहाँ से एवी नोड से जो कंटिन्यूस होता है वो होता है एवी बंडल, या उसको हम सिंपली बंडल ऑफिस भी कहते हैं। एवी नोड के बाद जो है ये जो फाइब्रस टिश्यू से जो क्रॉस होता है इसको हम कहते हैं AV bundle, AV atrioventricular bundle या सिंपली बंडल ऑफ हिस भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। फिर जो है ये ट्रैवर्स होता है फाइब्रस टिश्यू से, ये होने के जाने के बाद जब ये इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम पे जाता है तो डिवाइड करता है राइट और लेफ्ट ब्रांचेस में, तो इसको कहते हैं right bundle branch, right bundle branch. फिर होता है left bundle branch, left bundle branch, right bundle branch और लेफ्ट बंडल ब्रांच, ठीक है। उसके अलावा फिर ये कंटिन्यू होते हैं purkinjefibres से, ठीक है, purkinjefibres, purkinjefibres. सो फिर ये डायरेक्ट वेंट्रिकुलर मसल को जाता है। सो जो एट्रिया से वेंट्रिकल तक ओनली कनेक्शन है ये एवी बंडल के जरिए ही इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जाती है। तो ओरिजिन SAnode से होती है जो कि अराउंड 70 टू 80 टाइम्स पर मिनट जो है बीट करता है, 70 टू 80 टाइम्स पर मिनट SAnode आमतौर पे। तो वहाँ से जो ओरिजिन होती है ये SAnode से होके इंटरनोडल पाथवे से होते हुए anterior middle and posterior internodal pathway से होते हुए जो है एंटीरियर इंटरनोडल पाथवे को बैचमैन फाइबर्स भी कहते हैं। फिर मिडिल जो है, मिडिल को हम वेंके बैक कहते हैं, और पोस्टीरियर जो है थोरेल, ठीक है। तो इसको नाम भी दिया गया है बेस्ड ऑन the scientist जिन्होंने डिस्कवरी की। उसके बाद एवी नोड पे जाता है, फिर कंडक्शन थोड़ा सा डिले होता है, फिर एवी बंडल ऑफिस, फिर right and left bundle branch, then Purkinje fibres. ये है नॉर्मल कंडक्टिंग पाथवे, ओके। इसको हम एक जो है ये Guyton, text book of physiology Guyton का एक डायग्राम है, तो उसमें से हम देखते हैं। तो देखिए पहले होता है SAnode, SAnode से जो ओरिजिन होता है ये इंटरनोडल पाथवे से, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, ठीक है, इंटरनोडल पाथवेज। फिर उसके बाद ये है इंटर एट्रियल पाथवे जो कि लेफ्ट एट्रियम को भी जाता है। फिर यहाँ पर देखिए एवी नोड है, Internodal pathways, AV node, फिर ये AV bundle, bundle of His, AV bundle, फिर इसका जो है left bundle branch, right bundle branch और अल्टीमेटली purkinjefibres. तो होप आपको कंडक्टिंग पाथवे क्या है पता चल गया होगा। कंडक्टिंग पाथवे में ये आपको पूरे मेंशन करने हैं, राइट फ्रॉम SAnode से लेके purkinjefibres तक, ठीक है। तो कंडक्टिंग पाथवे। अब टोटल टाइम ड्यूरेशन कितना होता है जब ये SAnode से जो कार्डियक इंपल्स निकलता है अल्टीमेटली purkinjefibres या वेंट्रिकुलर मसल तक जाने के लिए टोटल टाइम कितना लगता है, देखते हैं। चलिए, तो देखिए यहाँ पर मैं सीधा कंडक्टिंग पाथवे का डायग्राम आपके सामने बता रहा हूँ। तो SAnode से, SAnode से लेके एवी नोड तक जाने के लिए तकरीबन जो है पॉइंट ज़ीरो थ्री सेकेंड्स लगते हैं, पॉइंट ज़ीरो थ्री सेकेंड इतना टाइम ड्यूरेशन होता है SAnode से एवी नोड तक जाने के लिए। अब एवी नोड पे जो है थोड़ी देर कंडक्शन स्लो हो जाता है, कंडक्शन जो है थोड़ा सा स्लो हो जाता है और यहाँ पर जो है कंडक्शन जो है तकरीबन जो है पॉइंट ज़ीरो नाइन सेकेंड्स यानी कि पॉइंट वन सेकेंड्स तक रहेगा। कंडक्शन थोड़ा सा स्लो हो जाता है। तो ये स्लो क्यों होता है, इसका रीज़न क्या है? तो जैसे कि आपको पता होगा कि जो एक कार्डियक मसल से दूसरे कार्डियक मसल पे जो इम्पल्स जाता है यूजुअली जाता है गैप जंक्शंस के ज़रिए, ओके। उनके बीच में जो है गैप जंक्शंस रहता है, तो वहाँ से जो डीपोलराइजेशन होके वो दूसरे कार्डियक मसल को जाता है। जिनको ये टॉप कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वो मेरे वीडियो pacemakerpotential में आप जाके देख सकते हैं, हमने डिटेल डिस्कशन किया कैसे कार्डियक इंपल्स pacemaker से इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी दूसरे सेल्स को जाती है, एट्रिया पे या अल्टीमेटली वेंट्रिकल्स पे। तो ये जो गैप जंक्शंस जो होते हैं SAnode के जो सेल्स होते हैं वहाँ पर गैप जंक्शंस की ये मात्रा कम होती है, उस वजह से जो है थोड़ा सा स्लो होता है। और वो इम्पोर्टेंट भी है। इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है तो एट्रिया जो है वन सिक्स्थ सेकेंड पहले कॉन्ट्रैक्ट करता है, ताकि जो है जो ब्लड जो है एट्रिया का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो वेंट्रिकल्स को पहुँच सके, ठीक है, वेंट्रिकल्स को पहुँच सके, इस वजह से भी यहाँ पे कंडक्शन स्लो होता है। तो तकरीबन देखिए टोटली पॉइंट वन टू सेकेंड होता है यहाँ पर SAnode से लेके यहाँ पर एवी नोड के एट्रियोवेंट्रिकुलर जंक्शन तक। उसके बाद यहाँ से लेकर एट्रियोवेंट्रिकुलर जंक्शन से बंडल ऑफ His और ये जो, अ, उसके जो राइट और लेफ्ट बंडल ब्रांच है वहाँ तक पहुँचने के लिए और तकरीबन जो है पॉइंट ज़ीरो फोर सेकेंड का टाइम लगता है, पॉइंट ज़ीरो फोर सेकेंड का टाइम लगता है। तो अगर हम टोटल कर लें point zero three second, point zero three second, point nine second और पॉइंट ज़ीरो फोर सेकेंड, तो टोटल होता है पॉइंट वन सिक्स सेकेंड। यानी कि ये जो है purkinjefibres तक पहुंचने तक, SAnode से लेके purkinjefibres तक पहुंचने तक total point one six seconds total time लगता है, ठीक है। फिर उसके बाद purkinjefibres में कंडक्शन जो है बहुत फास्ट होता है, तकरीबन टू टू फोर मीटर्स पर सेकंड की स्पीड से होता है और बहुत फास्ट पहुंच जाता है। तो अल्टीमेटली SAnode से लेके लास्ट वेंट्रिकुलर मसल तक पहुंचने तक पॉइंट टू टू सेकेंड हो जाते हैं। तो पॉइंट वन सिक्स सेकेंड्स तो यहीं तक ही हो गए। SAnode to AV node point zero three second लगता है। फिर यहाँ पर थोड़ा सा डिले होता है वो पॉइंट ज़ीरो नाइन या पॉइंट वन सेकेंड का। उसके बाद से जो है purkinjefibres पे जैसे ही आया तो यहाँ पे एकदम डीपोलराइजेशन यानी कि कंडक्शन स्पीड बहुत फास्ट होती है purkinjefibres में, जो कि एट्रियल फाइबर्स से भी बहुत फास्ट होती है, ठीक है। तो टोटल इतना ड्यूरेशन होता है। तो मैं इसको क्लियरली यहाँ पे लिख दूँ कैसे होता है। देखिए SAnode से लेके एवी नोड तक जो कंडक्शन टाइम कितना होता है, इसमें होता है पॉइंट ज़ीरो थ्री सेकेंड, ठीक है। अब एवी नोड पे थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, इसके अंदर ही कंडक्शन पॉइंट ज़ीरो नाइन सेकेंड होता है। सो एवी नोड से लेके बंडल ब्रांचेस तक, एवी नोड से लेके बंडल ब्रांचेस तक, बंडल ब्रांचेस तक टोटल टाइम ड्यूरेशन होता है, यहाँ तक बंडल ब्रांचेस तक पहुँचने के लिए इसमें टोटल टाइम ड्यूरेशन होता है आ, ये पॉइंट ज़ीरो फोर सेकेंड भी अगर हम मिला लें तो टोटल होता है यहाँ पर पॉइंट वन सिक्स सेकेंड्स। ओके, यहाँ पे आपको जैसे मैंने बताया था इधर SAnode से लेके बंडल ब्रांच तक टोटल पॉइंट वन सिक्स सेकेंड होता है। यहाँ पर बंडल ब्रांच तक भी पॉइंट ज़ीरो फोर सेकेंड का टाइम लगता है। तो SAnode से AV node point zero three second, AV node के अंदर ही डिले होता है, फिर उसके बाद जो है पॉइंट ज़ीरो फोर सेकेंड यानी कि टोटल पॉइंट वन सिक्स सेकेंड होता है बंडल ब्रांच तक आने तक। उसके बाद वहाँ से बंडल ब्रांचेस से purkinjefibres पे बहुत फास्ट कंडक्शन होता है, purkinjefibres पे बहुत फास्ट कंडक्शन होता है और जस्ट वो जो है पॉइंट ज़ीरो थ्री सेकेंड लेते हैं टाइमिंग, यहाँ पर पॉइंट ज़ीरो थ्री सेकेंड होता है। और उसके बाद अल्टीमेटली जो है फिर से पॉइंट ज़ीरो थ्री सेकेंड यानी बहुत कम टाइम लेता है पहुंचने के लिए endocardial, endocardial and epicardial, and epicardial surface of ventricles, surface of ventricles तक पहुंचने के लिए। तो टोटल ड्यूरेशन अगर आप देखें SAnode से यहाँ तक आने तक तकरीबन होता है पॉइंट टू टू सेकेंड, ठीक है, पॉइंट टू टू सेकेंड। यहाँ तक बंडल ब्रांचेस तक जो है पॉइंट वन सिक्स सेकेंड है और उसके बाद जो है यहाँ से फिर यहाँ तक आने तक तकरीबन पूरा end of the cardiac muscle पहुँचने तक पॉइंट टू टू सेकेंड। ये डायग्राम पे बहुत क्लियरली आपको पता चल जाएगा SAnode से यहाँ तक आने तक इतना टाइम लगता है ये जो कंडक्टिंग सिस्टम तक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी पहुँचने तक, ठीक है। अभी एक आपको मैं टेबुलर कॉलम बता दूँ जो इसमें कंडक्शन स्पीड बताई गई है। तो SAnode में, SAnode से जो फाइबर्स जो जाते हैं तो इसकी जो स्पीड है इतनी है और अल्टीमेटली एमसीक्यू में पूछा जाता है कंडक्टिंग स्पीड कौन से कंडक्टिंग पाथवे में सबसे ज़्यादा है, वो है purkinjefibres. purkinjefibres में सबसे हाईएस्ट कंडक्टिंग है, ठीक है, हाईएस्ट स्पीड से जाता है। और सबसे जो है स्लोवेस्ट कंडक्शन पाथवे आपको जो है एवी नोड में दिखेगा, हाईएस्ट है यहाँ पर, लोवेस्ट यहाँ पे जो है बहुत स्लोली जाएगा क्योंकि यहाँ पर कम होते हैं गैप जंक्शंस और यहाँ पर ज़्यादा होते हैं। तो याद रखिए एवी नोड पे डिले हो जाता है, कंडक्शन थोड़ा सा स्लो हो जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट याद रखना है। अभी ये तो हर SAnode हो या एवी नोड हो या purkinjefibres हैं, ये कैपेबल हैं अपने तरफ से कार्डियक इम्पल्स पैदा करने के लिए। तो SAnode आमतौर पे ऑटोमेटिकली जो है 70 to 80 times per minute, 70 to 80 times per minute जो है ये कार्डियक इम्पल्स अपनी तरफ से ये कैपेबल है। इम्पल्स रिदम रिदमिक इम्पल्सेस निकलते हैं 70 to 80 times. Whereas AV node भी बाज़ वक्त अगर जब SAnode में कुछ ख़राबी हो तो एवी नोड भी खुद 40 से लेके 60 टाइम्स पर मिनट तक कैपेबल है। उसके बाद अगर एवी नोड भी ख़राब हो जाए तो ये जो purkinjefibres हैं, पर्किंजे फाइबर्स जो कि वेंट्रिकुलर मसल्स में होते हैं, ये भी 15 से 40 के बीच में, 15 से 40 पर मिनट तक खुद ब खुद जो है कार्डियक इम्पल्स जनरेट कर सकते हैं। लेकिन SAnode को हम pacemaker कहते हैं क्योंकि इसकी जो इम्पल्स रेट है प्रोडक्शन पर मिनट सबसे ज़्यादा है और ये ज़्यादा रफ्तार से जो है कार्डियक इम्पल्स ऑटोमेटिकली, automaticity है, ये फाइबर्स जो है जनरेट करता है। उसके बाद अगर ये SAnode ख़राब हो जाए, किसी वजह से कुछ डैमेज हो जाए, तब जो है एवी नोड जो है pacemaker की एक्टिविटी करेगा और heartrate कम हो जाएगा, ठीक है। अगर SAnode के अलावा कोई दूसरा pacemaker अगर एक्टिविटी कर रहा है तो हम उस कंडीशन को कहते हैं ectopic pacemaker. Okay, ectopic pacemaker normal जो है SAnode से होनी चाहिए। अगर SAnode के अलावा कोई जैसे कि एवी नोड या समटाइम्स वेंट्रिकुलर मसल या इवन एट्रियल मसल भी कॉन्टैक्ट कंडक्शन स्टार्ट कर देते हैं, तो अगर हो तो हम उसे कहेंगे एक्टोपिक pacemaker, ठीक है। ये था आज का topic origin in conduction of the cardiac impulse. तो यहाँ पर आपको याद रखने हैं structures which constitute the conductingsystemofheart. तो ये पूरा आपको SAnode से लेके पूरा purkinjefibres तक जो भी स्ट्रक्चर्स है वो याद रखनी है। फिर उसके बाद कितना टाइम ड्यूरेशन लगता है और यहाँ पर एवी नोड पे जो डिले होता है वो स्पेसिफिकली याद रखना है। और उसकी स्पेशल और इसका यूजफुल क्या है, क्योंकि एट्रिया पहले कॉन्ट्रैक्ट करते हैं वेंट्रिकल से, तो एट्रिया में से जो ब्लड है पहले वेंट्रिकल्स को चले जाएँ, एट्रिया में जो भी ब्लड है पहले वेंट्रिकल्स को जाते हैं। टोटल ड्यूरेशन आपको याद रखनी है। और स्पेशली एमसीक्यूज में ये पूछा जाता है कि कंडक्टिंग सिस्टम में सबसे ज़्यादा स्पीड कौन से फाइबर्स की है, तो आपको याद रखना है purkinjefibres, और सबसे कम है एवी नोड। तो उसकी कंडक्शन स्पीड भी याद रख लें आप। तो इतना अगर आपको बेसिक्स पता होगा, इतना आप अगर लिख देंगे तो अच्छे नंबर आ जाएंगे 10 मार्क्स का जो अगर क्वेश्चन physiology में पूछा जाए। धन्यवाद।